स्वागत है आप सभी का आज हम आपके लिए श्रीमत भागवद गीता का सात्वा अध्याय लेकर की आए हैं जिसके महात्मे के बारे में भगवान शीव के द्वारा पारवती माता को बताया गया है भगवान शीव कहते हैं पारवती अब मैं सात्वी अध्याय का महात्मे बतलाता हूँ जिसे सुनकर कानों में अमरित राशी भर चाती है पाटली पुत्र नामक एक दुरगम नगर है जिसका द्वार पहुत ही उंचा है उस नगर में शंकुकर नामक एक भ्रामन रहता था उसने वैश्यवरती का आश्रे लेकर बहुत धन कमाया किन्तु न तो कभी पित्रों का तरपन किया और न देवताओं का पूजन ही वह धनों पारजन में ततपर होकर राजाओं को ही भोज दिया करता था एक समय की बात है उस भ्रामन ने अपना चोथा विवा करने के लिए पुत्रों और बंधों के साथ यात्रा की मार्ग में आधी रात के समय जब वह सो रहा था तब एक सर्पने कहीं से आकर उसकी बहां में काट लिया उसके काटते ही ऐसी अवस्था हो गई कि मनी मंत्र और औशदी आदी से भी उसके शरीर की रक्षा असाथे जान पड़ी ततपश्चात कुछी शणों में उसके प्रान पखेरू उड़ गए और वहे प्रेत बना फिर बहुत समय के बाद वहे प्रेत सर्प योनी में उत्पन हुआ उसका चित धन की वासना में बंधा था उसने पूर्व वृतांत को स्मरण करके सोचा मैंने घर के बाहर करोडों की संख्या में अपना जो धन गार रखा है उससे इन पुत्रों को वंचित करके स्विम ही उसकी रक्षा करूंगा सांप की योनी से पेडित होकर पिता ने एक दिन स्वपन में अपने पुत्रों के समक्षा कर अपना मनुभाव पताया तब उसके पुत्रों ने सवेरे उठकर बड़े विसमे के साथ एक दूसरे से स्वपन की बाते कहीं उनमें से मजला पुत्र कुदाल हाथ में लिए घर से निकला और जहां उसके पिता सरप्योनी धारन करके रहते थे उस स्थान पर गया यदि भी उसे धन के स्थान का ठीक ठीक पता नहीं था तो भी उसने चिन्नों से उसका ठीक निश्चे कर लिया और लोब बुद्धी से वहां पहुँचकर बाबी को खोदना आरंब किया तब उस बाबी से बड़ा भयानक साब प्रकट हुआ और बोला ओ मूड तू कौन है किस लिए आया है यह बिल क्यों खोद रहा है किसने तुझे भेजा है यह सारी बाते मेरे सामने बता पुत्र कहता है मैं आपका पुत्र हूँ मेरा नाम शिव है मैं रात्री में देखे हुए सपन से विस्मित होकर यहां का स्वन लेने के कौतुहल से आया हूँ पुत्र की यहवानी सुनकर वह साप हस्ता हुआ उच्च स्वर से इस प्रकार स्पष्ट वचन बोला यदि तु मेरा पुत्र है तो मुझे शिक्र ही बंधन से मुक्त कर मैं अपने पूर्व जनम के गाड़े हुए धन के ही लिए ही सर्प योनी में उत्पन हुआ हूँ पुत्र कहता है पिता जी आपकी मुक्ती कैसे होगी इसका उपाई मुझे बताईए क्योंकि मैं इस रात में सब लोगों को छोड़कर आपके पास आया हूँ पिता कहता है बेटा गीता के अमरत में सब्तम अध्याई को छोड़कर मुझे मुक्त करने में तीर्थ, दान, तप और यग्य भी सर्वता समर्थ नहीं है केवन गीता का सात्वा अध्याई ही प्राणियों के जरा मृत्यू आदी दुखों को दूर करने वाला है पुत्र मेरे श्राद के दिन गीता के सब्तम अध्याई का पाठ करने वाले ब्राम्मन को श्रद्धा पूर्वक भोजन कराओ, इससे नी संदे मेरी मुक्ती हो जाएगी वत्स अपनी शक्ती के अनुसार पूर्ण श्रद्धा के साथ निर्वयसी और वेद विद्या में प्रवीन अन्य भ्राम्मनों को भी बोजन कराना सर्प योनी में पड़े हुए पिता के ये वचन सुनकर सभी पुत्रों ने उसकी आग्या अनुसार तथा उससे भी अधिक किया तब शंकू करने अपने सर्प शरीर को त्याग कर दिव्यय देह धारन किया और सारा धन पुत्रों के अधीन कर दिया पिता ने करोडों की संख्या में जो धन उनमें बाट दिया था उससे वे पुत्र बहुत प्रस्न हुए उनकी बुद्धी धर्म में लगी हुई थी इसलिए उन्होंने बावली, कुवा, पोखरा, यग्य तथा देव मंदिर के लिए उस धन का उप्योग किया और अनुशा भी वनवाई, तत पश्चाच सात्वी अध्याय का सदा जब करते हुए उन्होंने मोक्ष प्राप्त किया, हे पार्वती यह तुमें सात्वी अध्याय का महात्में बतलाया, जिसके श्रवन मात्र से मानव सब पात्कों से मुक्त हो जाता है अत सप्तमों अध्यायह ज्यान विज्यान योग श्री भगवान बोले, हे पार्थ अनन्य प्रेम से मुझ में आसक्त, जित तथा अनन्य भाव से मेरे परायन होकर योग में लगा हुआतू, जिस प्रकार से संपून, विभूती, बल, एश्वर्य आदी गुणों से युक् मैं तेरे लिए इस विज्यान सहित तत्व ज्यान को संपूर्णत्या कहूंगा, जिसको जानकर संसार में फिर और कुछ भी जानने योगिये शेश नहीं रह जाता। हजारों वनुष्य में कोई एक मेरी प्राप्ति के लिए यत्न करता है और उन यत्न करने वाले योगियों में भी कोई एक मेरे परायन होकर मुझको तत्व से अर्थात यथार्थ रूप से जानता है। प्रिथ्वी, जल, अगनी, वायू, आकाश, मन, बुध्धी और अहंकार भी इस प्रकार ये आठ प्रकार से विभाजित मेरी प्रकृती है। यह आठ प्रकार के भेदो वाली तो अपरा अर्थात मेरी जड़ प्रकृती है और हे महाबाहो इससे दूसरों को जिससे यह संपून जगत धारण किया जाता है मेरी जीव रूपा परा अर्थात चेतन प्रकृती जान। हे अर्जुन तु ऐसा समझ कि संपून भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पन होने वाले हैं। और मैं संपून जगत का प्रभव तथा प्रले हूं अर्थात संपून जगत का मूल कारण हूं। हे धननजय मुझसे भिन दूसरा कोई भी परम कारण नहीं है। यह संपून जगत सूत्र में सूत्र के मनियों के सद्रश मुझ में गुंदा हुआ है। संपून पदार्थों में कारण रूप से भगवान की व्यापकता का कथन। श्री भगवान बोले हे अर्जुन मैं जल में रस हूं। चंद्रमा और सूर्य में प्रकाश हूं। संपून वेदों में ओंकार हूं। आखाश में शब्द और पुरुषों में पुरुषत्व हूं। मैं प्रिथ्वी में पवित्र, गंद और अगनी में तेज हूँ, तता संपून भूतों में उनका जीवन हूँ और तपस्वियों में तप हूँ. हे अर्जुन, तु संपून भूतों का सनातन बीज, मुझको ही जान, मैं बुद्धिमानों की बुद्धी और तेजस्वियों का तेज हूँ, हे भरत्ष्रेष्ट, मैं बलवानों का आसकती और कामनाओं से रहित, बल अर्थात सामर्थे हूँ, और सब भूतों में धर्म के अ अनुकूल काम हूँ, और भी जो सत्व गुण से उत्पन होने वाले भाव हैं, और जो रजव गुण से होने वाले भाव हैं, उन सब को तु मुझसे ही होने वाले हैं ऐसा जान, परन्तु वास्तव में उनमें मैं और वे मुझ में नहीं हैं, आसुरी सोभाव वालों की नि से यह सारा संसार प्राणी समुदाय मुहित हो रहा है इसलिए इन तीनों गुणों से परे मुझ अविनाशी को नहीं जानता क्योंकि यह अर्थात अती अद्वुत त्रिगुण मैं मेरी माया बड़ी दुस्तर है परंतु जो पुरुष केवल मुझको ही निरंतर भजते हैं वे इस माया को उलंगन कर जाते हैं अर्थात संसार से तर जाते हैं माया द्वारा जिनका ज्यान हरा जा चुका है ऐसे आसुर सभाव को धारन किये हुए मनुश्य में नीच दूशित कर्म करने वाले मूण लोग मुझको नहीं भसते है भरतवन्शियों में श्रेष्ट अर जुन उत्तम कर्म करने वाले अर्थार्थी अर्थात संसारिक पदार्थों के लिए भजने वाला आर्थ अर्थात संकट निवारन के लिए भजने वाला जिग्यासू अर्थात मेरे को यथार्थ रूप से जानने की इच्छा से भजने वाला और ग्यानी ऐसे चार प्रकार के भक्त जन मुझको भजते हैं उनमें नित्य मुझमें एक की भाव से स्थित अनन्य प्रेम भक्ती वाला ग्यानी भक्त अति उत्तम है क्योंकि मुझको तत्व से जानने वाले ग्यानी को मैं अत्यंत प्रिये हूं और वह ग्यानी मुझे अत्यंत प्रिये है ये सभी उदार ह है परन्तु ज्यानी तो साक्षात मेरे सवरूब ही है ऐसा मेरा मत है क्यूंकि वह मद्गत मन मुद्धी वाला ज्यानी भक्त अतियुद्त समगती सोरूप मुझमें ही अच्छी प्रकार स्थित है बहुत जन्मों के अंत के जन्म में तत्व ज्यान को प्राप्त पुरुष सब कुछ वासुदेव ही है इस प्रकार मुझको भचता है वह महात्मा अत्यंत तुल्लब है उन उन भोगों की कामना द्वारा जिनका ज्यान हरा जा चुका है वे लोग अपने सुभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धारन करके अन्य देवताव को भचते हैं अर्थात पूझते हैं जो जो सकाम भक्त जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूझना चाता है उस उस भक्त की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रतिस्थिर करता हूँ वहय पुरुष उस रध्धा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किये हुए उन इच्छित भूगों को निसंदे प्राप्त करता है परन्तु उन अल्ब बुद्धी वालों का वहेफल नाश्वान है तथा वे देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त चाहि जैसे ही भजें अंतमे वे मुझको ही प्राप्त होते हैं भगवान के प्रभाव और स्वरूप को न जानने वा की महिमा भुद्धिहीन पूरुष मेरे अनुत्तम अविनाशी परंभाव को न जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझ सचिता नंद्गन परमात्मा को मनुष्य की भादी जन्म कर द्यत्ति भाव को प्राप्त हुआ मानते हैं अपनी योग माया से छुपा हुआ मैं सब के प्रत्यक्ष नहीं होता इसलिए यह अज्यानी जन्समुदाय मुझ जन्म रहित अविनाशी परमेश्वर को नहीं चानता अर्थाज मुझको जन्मने मरने वाला समझता है हे अर्जुन पूर्व में वित्तीत हुए और वर्तमान में स्थित तथा आगे होने वाले सब भू अर्जुन संसार में इच्छा और द्वेश से उत्पन सुक दुक आदी द्वंद रूप मुह से संपून प्राणी अत्यंत अग्यता को प्राप्त हो रहे हैं परन्तु निश्काम भाव से श्रेष्ट कर्मों का आचरन करने वाले जिन पुरुषों का पाप नश्ठ हो गया है वे राग द्वेश जनित द्वंद रूप मुह से मुक्त द्रिग निश्च्य भक्त मुझको सब प्रकार से भचते हैं जो मेरे शरण होकर जरा और मरन से चुटने के लिए यत्न करते हैं वे पुरुष उस भ्रम को संपून अध्यात्म को संपून कर्म को जानते हैं जो पुरुष अधी बूत और अधी देव सहित तदा अधी यग्य सहित सबका आत्म रूप मुझे अंतकाल में भी जानते हैं वियुक्त चित वाले पुरुष मुझे जानते हैं अर्थात प्राप्त हो जाते हैं ओम तत्सत इति श्रीमत भगवत गीता सुपनिश्टत्सू ब् अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे अपने मित्रों के साथ शियर अवश्य करीं धन्यवाद